नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ocean of Knowledge में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे bank reconciliation statement के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आज हम करेंगे। और जो bank reconciliation statement है दोस्तों, ये JKSSB finance account assistant का जो अकाउंटेंसी सेक्शन है उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है दोस्तों, तो ये करना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, तो इसके साथ साथ जो इनके जो एमसीक्यूज़ होंगे उसकी जो पीडीएफ वो होगी वो हम टेलीग्राम ग्रुप में आपको प्रोवाइड करवा देंगे और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम प्रोवाइड करा देंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखे करिए, लाइक कमेंट भी जरूर करे करिए। तो आप करते हैं वीडियो को शुरू, लेट्स गो। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि bank reconciliation statement हमारा होता क्या है। ठीक है, सिंपल वर्ड में आपको बताऊंगा। तो bank reconciliation statement हमारा क्या होता है कि जब हम कैश या चेक को क्या करते हैं, डिपॉजिट करते हैं बैंक में, तो जो हमारी कैश बुक होती है, ठीक है, प्रोवाइड की होती है बैंक में, जो कैश बुक होती है उसमें ये अमाउंट क्या हो जाता है, डेबिट किया जाता है। ठीक है, उसमें क्या ये किया जाता है, ये अमाउंट डेबिट किया जाता है और सेम जो ये अमाउंट होता है पासबुक में इसे क्रेडिट कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, क्रेडिट कर दिया। और उसके अपोजिट जब हम किसी कैश को हम, ठीक है, विदड्रॉ करते हैं या फिर चेक को विदड्रॉ करते हैं, तो ये वाला क्या होता है, कैश बुक में इसे क्रेडिट किया जाता है और पासबुक में इसे डेबिट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, पासबुक में इसे डेबिट कर दिया जाता है। तो रूल के हिसाब से क्या होता है कि दोनों का जो अमाउंट होता है, जहाँ जो टोटल आता है या कोई भी सम आएगा या फिर जो भी ट्रांजैक्शन होती है वो सेम आनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, पासबुक में भी और कैश बुक में दोनों में ये ट्रांजैक्शन जो भी होती है रिकॉर्ड की होती वो दोनों में सेम आनी चाहिए। लेकिन bank reconciliation statement तभी तो तैयार किया जाता है जब ये बराबर नहीं आता। किन कारणों से, कोई एरर होने की वजह से या अमिशन होने की वजह से जब ये चीज़ें हो जाता है, जब ये बाधा उत्पन्न होती है तो bank reconciliation statement को तैयार किया जाता है। तो दोस्तों ये हमारा होता है bank reconciliation statement. जो bank reconciliation statement होता है ये किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, ये किसी भी अकाउंट होल्डर के द्वारा, जो अकाउंटेंट होते हैं बिजनेसमैन के, उनके द्वारा या एटसेट्रा जो भी मतलब होल्डर होता है अकाउंट का, उनके द्वारा ये bank reconciliation statement prepare किया जाता है। ठीक है दोस्तों, I hope कि आपको समझ लग गई हो। तो अब बढ़ते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, the main purpose of preparing a bank reconciliation statement is. ठीक, जो मेन पर्पस है बैंक री रिकंसिलेशन स्टेटमेंट का वो क्या है दोस्तों, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ तो आपको आंसर पता होना चाहिए। तो क्या है पहले का उत्तर, To identify causes of difference between cash book and statement. ठीक है दोस्तों, क्या आंसर है पहला कि जब हमें चेक करना हो कि क्या कारण है कि जो कैश बुक है, ठीक है, या फिर बैंक की जो स्टेटमेंट हो उनमें दोनों में जो आ, आ रहा है, किस तरह कहाँ पे एरर आ रहा है, ठीक है, गलती कहाँ पे हो रही है हमें, ठीक है, वो चीज़ को चेक करने के लिए इस चीज़ को तैयार किया जाता है, प्रिपेयर किया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारे पहले प्रश्न का उत्तर, यानी कि पार्ट डी है इसका सही आंसर। तो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट is, ठीक है, आपको बताना कि जो बी बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो क्या है। A part of cash book, a part of passbook, a statement prepared by bank, a statement prepared by a customer. ठीक है, तो दोस्तों ये क्या होता है कि जो बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो मैं आपको क्या, क्या होता है, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि एक स्टेटमेंट है जो प्रिपेयर किया जाता है किसके द्वारा, कस्टमर के द्वारा। ठीक है, जब उसको अब एरर दिखा, ठीक है, कि दोनों में अलग अलग जो अमाउंट दिखा, ठीक है, रिकॉर्ड दिखा, तो उसने क्या कर दिया, इसे प्रिपेयर किया। किसके द्वारा किया जाता है ये, कस्टमर के द्वारा, जैसे मैंने आपको पहले बता चुका हूँ। ठीक है दोस्तों, किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है ये, कस्टमर के द्वारा। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, bank reconciliation statement is prepared with the balance of. ठीक है, जो बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, यानी कि किस बैलेंस के थ्रू उसे प्रिपेयर किया जाता है। Cash book, passbook, either cash book और पासबुक, नेदर कैश बुक और नॉर पासबुक। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हमारा ऑप्शन सी। ठीक है, कैश बुक या फिर पासबुक हो, उसका जो बैलेंस होता है उसके अनुसार इसे प्रिपेयर किया जाता है। ठीक है दोस्तों, कौन प्रिपेयर करता है, होल्डर ऑफ द अकाउंट. ठीक है, सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the balance on the debit side of the bank column of cash book indicate. दोस्तों ये तो आपको पहले ही पता हो, जिन्होंने कैश बुक पढ़ी है उनको मैंने ये बताया था कि जो बैलेंस होता है डेबिट साइड में बैंक का, वो क्या किस चीज़ को इंडिकेट करता है, यानी कि किस चीज़ को दर्शाता है। Total amount has been drawn from the, जो दोस्तों बैंक से चीज़ें निकाली जाती हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, क्रेडिट में होता है, ठीक है, क्रेडिट साइड में होता है। तो कैश एट बैंक है ये हमारा डेबिट साइड में होगा। टोटल अमाउंट ओवरड्राफ्ट है तो ये भी हमारा क्रेडिट साइड में होता है। ठीक है, तो दोस्तों जो सही आंसर है वो हमारा क्या है, ऑप्शन बी। मैंने आपको बोला था जिनको कैश बुक जिन्होंने पढ़ी है उनको पता होगा, तो कैश एट बैंक ही हमारा सही उत्तर है। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Bank reconciliation is not a, ठीक है, बैंक रिकंसिलेशन इनमें से क्या नहीं है। रिकनसाइल्ड रिकॉर्ड ये तो दोस्तों बिल्कुल सही है, उसको रिकॉर्ड को चेक तो करना ही पड़ेगा। मेमोरेंडम स्टेटमेंट ये भी सही है। Procedure to provide cash book adjustment ये भी बिल्कुल सही है। इसमें से क्या नहीं है, लेजर अकाउंट बैंक रिकंसिलेशन से उसका कोई भी नाता नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जो बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो किसके आधार पर बनती है, कैश बुक और पासबुक के बेस पे। ठीक है, कैश बुक और पासबुक के बेस पे। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, Uncollected cheque are also known as, ठीक है दोस्तों, जो चेक हम चेक, ठीक है दोस्तों, जो चेक कलेक्ट नहीं किए होते हैं, ठीक है, उन्हें क्या कहा जाता है, ठीक है, उन्हें क्या कहा जाता है? Outstanding cheques, uncleared cheques, out station cheque या बोथ बी एंड सी। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आउटस्टैंडिंग चेक होता क्या है हमारा दोस्तों। आउटस्टैंडिंग चेक वो होता है जो इशू तो कर दिया गया है लेकिन बैंक के द्वारा उसे जमा नहीं किया गया है या फिर उसे मंजूरी नहीं दी गई है, ठीक है दोस्तों। तो ये होता है हमारा आउटस्टैंडिंग चेक। तो दोस्तों अनकलेक्टेड चेक पूछा उन्होंने, तो अनकलेक्टेड चेक तो हमारा अनक्लियर्ड चेक भी होता है और आउटस्टेशन चेक भी होता है, यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो दोस्तों हमारा both B and C. So हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is deposit in transit in bank reconciliation statement, ठीक है, जो बैंक सॉरी जो डिपॉजिट इन ट्रांजिट है वो बैंक रिकन्सिलेशन में क्या होता है? ऐड किया जाता है बैंक बैलेंस में, सब्ट्रैक्ट किया जाता है बैलेंस बैंक में, सब्ट्रैक्ट किया जाता है कैश बुक में या कैश बुक में उसे जमा किया जाता है। तो दोस्तों उसे किया जाता है बैंक बैलेंस में जमा, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये भी बता दूँ कि जो डिपॉजिट इन ट्रांजिट होता है कि हमारा डिपॉजिट इन ट्रांजिट को आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट भी हमें आ, कहा हम कह सकते हैं, ठीक है, आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट भी इसे कहा जाता है, ठीक है। और ये वो डिपॉजिट होता है जो बैंक स्टेटमेंट रिफ्लेक्ट नहीं होता है, ठीक है, बैंक स्टेटमेंट में करंटली रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है उसे कहा जाता है डिपॉजिट इन ट्रांजिट, ठीक है। तो अगर करंटली कोई स्टेटमेंट रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है बैंक स्टेटमेंट तो बाद में तो होगी दोस्तों वो, तो वो क्या होगा, एडेड टू बैंक बैलेंस, ठीक है दोस्तों। तो ये है इस प्रश्न का सही उत्तर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, an adjusted bank sorry an adjusted balance in cash book is because of the result of which error, ठीक है। जो अनएडजस्टेड बैलेंस होता है कैश बुक में क्यों होता है, क्या किस एरर की वजह से होता है दोस्तों? डिपॉजिट इन ट्रांजिट, ये तो दोस्तों आपको बता चुका हूँ कि डिपॉजिट इन ट्रांजिट क्या होता है। जब हम क्या होता है डिपॉजिट किया लेकिन रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा, ठीक है, बैंक स्टेटमेंट में उसे रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा, तो ये तो हमारा नहीं है। आउटस्टैंडिंग चेक ये भी नहीं है, अनप्रेजेंट चेक ये भी नहीं है। तो omission of bank charge, omission of bank charge होता है क्या हमारा कि कोई भी त्रुटि हो चुकी है कि उसने कोई ना कोई बैंक वालों ने कोई अमाउंट की जो गलत एंट्री उसकी कर दी है या फिर टोटल जो किया उसमें गलती कर दी है या डेबिट क्रेडिट गलत कर दिया है, ठीक है दोस्तों। तो ये होता है हमारा ओमिशन, ठीक है, उसकी वजह से बैलेंस अनएडजस्टेड हो जाता है, ठीक है, अनएडजस्ट हो जाता है, ठीक है, कैश बुक में। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हमारा दोस्तों है B part, the omission of bank charge. Next question क्या है, in cash book bank charges of two thousand was not recorded, ठीक है, एक कैश बुक है उसमें जो बैंक ने हमें चार्ज लगाया दो हज़ार वो रिकॉर्ड नहीं की है।
Name the correct cash book adjustment. जिन्होंने कैश बुक पढ़ी है उनको ये पता होगा कि बैंक ने अगर हमें चार्ज लगाया तो हमें वो अदा करने पड़ेंगे, अगर हमें अदा करने पड़ेंगे तो वो क्या होंगे, हमसे जाएंगे, यानी कि पेमेंट होगी हमसे, ठीक है। अगर कोई चीज़ हमारे आती है, ठीक है, जब हम कोई हमें रिसीव करते हैं तो वो डेबिट होते हैं, जब हम कोई चीज़ गिव करते हैं तो वो क्रेडिट होती है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है it will be credit in the cash book, सही आंसर है it will be credit in the cash book, ठीक है, ए पार्ट इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what type of cheques is that bank is issued by firm but not deposit to the bank, ठीक है, कौन से चेक है जो इशू किए जाते हैं फर्म के द्वारा लेकिन डिपॉजिट नहीं किए जाते बैंक में। तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो चीज़ें इशू तो हो जाती हैं लेकिन बैंक के द्वारा उन्हें मंजूरी नहीं मिलती, ठीक है, या बैंक के द्वारा वो जमा नहीं किए जाते, तो उन चेक्स को क्या कहा जाता है, उन चेक्स को कहा जाता है दोस्तों आउटस्टैंडिंग चेक्स, ठीक है। इस पार्ट प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है बी पार्ट, आउटस्टैंडिंग चेक्स, ठीक है, right answer is outstanding cheques. Next question is on the bank statement cash deposited by the company is known as, ठीक है दोस्तों, बैंक स्टेटमेंट में क्या जो कैश डिपॉजिट हम करते हैं, कंपनी कंपनी कोई कैश डिपॉजिट करती है उसे क्या कहा जाता है, क्रेडिट, डेबिट, लाइबिलिटी या एक्सपेंसेस, ठीक है। बैंक स्टेटमेंट में अगर कोई कंपनी पैसा जमा करती है तो वो क्या होगा, हमारा क्रेडिट किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है, उसे क्रेडिट किया जाता है। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जब हम कोई चीज़ डिपॉजिट करते हैं बैंक में, कैश में जमा करते हैं, तो वो कैश बुक में क्या होता है, डेबिट होता है और पासबुक में उसे क्रेडिट किया जाता है, ठीक है। तो उस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है दोस्तों हमारा ए पार्ट, क्रेडिट आंसर इसका सही है, ठीक है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a bank reconciliation statement is prepared by. ये तो दोस्तों आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि जो बैंक रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट है वो किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है। पहले तो अकाउंट होल्डर कोई भी होगा तो उसके द्वारा किया जाएगा जाएगा, ठीक है, बैंकर के द्वारा तो नहीं होता, ऑडिटर रजिस्ट्रार तो नहीं है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो दोस्तों अकाउंटेंट ऑफ द बिजनेस, दोस्तों ये भी आपको बता चुका हूँ। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हमारा B part, accountant of the business, ठीक है। जो भी होल्ड कर रहा है, ठीक है, अकाउंट को बैंक में, तो वही तो इसको रिकन्सिल प्रिपेयर करेगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है B part. So next question हमारा क्या है, bank reconciliation statement compares a bank statement with, ठीक है, जो बैंक रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट है वो बैंक स्टेटमेंट को किसके साथ कंपेयर करता है। तो दोस्तों आपको पता है जो बैंक स्टेटमेंट है उसे कंपेयर किया जाता है कैश बुक के साथ, ठीक है। डी पार्ट इसका सही आंसर है कैश बुक। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, N S N S F marked in cheque sent back by the bank indicates, ठीक है। जो एन एस, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एन एस हमारा, एन एस एफ हमारा होता क्या है, नॉन सफिशिएंट फंड, ठीक है, नॉन सफिशिएंट फंड होता है हमारा इसकी फुल फॉर्म। तो जो non sufficient fund marked in cheque sent back जो वापस भेज दिया जाता है बैंक के द्वारा, वो क्या दर्शाता है, Cheque has been forged, a bank could not verify the identity, no sufficient money, a cheque can not be cashed because it's illegal. तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो दोस्तों है हमारा नो सफिशिएंट मनी, ठीक है। जो एनएसएफ होता है वो क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जो चेक है वो ऑनर नहीं किया गया, ठीक है, मतलब उसे पे नहीं किया गया, यानी कि इसका मतलब ये है कि जो जिसका मतलब जिसने जो इशू किया जो, ठीक है, जिसने ये इशू किया है चेक को, उसके खाते में उतने पैसे है ही नहीं कि बैंक उसे पे कर सके, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है नो सफिशिएंट मनी, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को कमेंट लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much, thank you, thank you, thank you and thank you.